नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल filmy vani पर। Thalapathy Vijay तमिलनाडु का वो बड़ा सुपरस्टार जिसकी फिल्में आने पर प्रदेश में जश्न का माहौल बन जाता है, वो बड़ा सुपरस्टार जिसके सामने सत्ताधारी सरकारें भी झुकती हुई नजर आती हैं, और वो बड़ा सुपरस्टार जिसकी फिल्म पर क्रिटिक्स के रिव्यू का भी कोई असर नहीं पड़ता। फिल्म कैसी भी हो, अगर विजय का नाम जुड़ा है तो वो फिल्म अपने अकेले स्टेट में 200 करोड़ प्लस का बिजनेस करने का मादा रखती है। विजय के स्टारडम का अंदाजा सिर्फ इस बात से आंका जा सकता है कि साउथ में शायद ही कोई ऐसा अभिनेता हुआ हो जिसकी फिल्मों ने बैक टू बैक ऐसे कलेक्शन निकाल कर देती रही हो। 2014 से अब तक Thalapathy Vijay की बैक टू बैक 10 फिल्मों ने 100 करोड़ क्लब को ज्वाइन किया। इतना ही नहीं, 2017 की मर्सल ने 250 करोड़ प्लस, 2018 की सरकार ने 250 करोड़ प्लस, 2019 की बिगिल ने 300 करोड़ प्लस, 2021 की मास्टर ने 250 करोड़ प्लस, 2022 की बीस्ट ने 250 करोड़ प्लस और 2023 की वारिसू ने भी 250 करोड़ क्लब को ज्वाइन किया है। यानी कि बैक टू बैक इनकी 6 फिल्में ऐसी रही हैं जिन्होंने 200 करोड़ प्लस का बिजनेस किया है। यहाँ गौर करने वाली बात है कि इस बीच इनकी कोई भी फिल्म लड़खड़ाई नहीं। ऐसा बॉक्स ऑफिस रिजल्ट इससे पहले सिवाय रजनीकांत साहब ने ही डिलीवर किया है। दोस्तों, ये आंकड़े काफ़ी हैं विजय के स्टारडम, उनके फैंडम और उनके स्टार पावर को बयां करने के लिए। विजय को भी अपने फैंस पर इतना भरोसा रहा है कि इनकी आखिरी की 3 फिल्मों को हाई रिस्क पर रिलीज किया गया। Risk in the sense Master को तब रिलीज किया गया जब इंडस्ट्री पोस्ट कोविड पीरियड में खड़ी ही हुई थी। मेकर्स और बड़े-बड़े स्टार्स फिल्म को उतारने से डर रहे थे। विजय की फिल्म मास्टर बनकर तैयार थी। थिएटर ओनर मंदी के दौर से गुजर रहे थे। उन्हें एक बड़ी रिलीज चाहिए थी जो थिएटर को रिवाइव कर सके। यहाँ Thalapathy Vijay पहले एक्टर बने जिन्होंने अपनी पहली बड़ी रिलीज को उतार दिया। कई जगह शोज 50% ऑक्यूपेंसी के साथ चल रहे थे, के बावजूद Thalapathy Vijay के फैंस फिल्म को देखने आए। महज 135 करोड़ के बजट में बनी इस फिल्म ने 250 करोड़ से 300 करोड़ के बीच में कमाई करी। फिल्म बॉक्स ऑफिस पर सुपरहिट रही और दूसरे मेकर्स को भी हौसला मिला कि वे अपनी फिल्म को बड़े स्तर पर रिलीज कर सकें। नेक्स्ट रिलीज थी बीस्ट। ये Thalapathy Vijay के कैरियर का सबसे रिस्की प्रोजेक्ट था। दरअसल फिल्म का क्लैश हो रहा था केजीएफ चैप्टर 2 से, जो साल 2018 से अपनी लेगेसी को मेंटेन करे हुए थे। पैन इंडिया लेवल पर फिल्म का बीते 3-4 सालों से इंतजार हो रहा था। केजीएफ चैप्टर 2 मतलब मॉन्स्टर। फिल्म का हाइप इतना था कि इसके आगे पीछे 15-15 दिन कोई भी मेकर अपनी फिल्म उतारना ही नहीं चाहता था। मगर Thalapathy Vijay ने सीधा उसी दिन केजीएफ चैप्टर 2 से क्लैश करा दिया। ट्रेड पंडितों को लगा कि Thalapathy Vijay इस फिल्म के जरिए गच्चा खा जाएंगे। फिल्म रिलीज हुई और फिल्म को मिक्स टू एवरेज रिव्यू मिले। वहीं दूसरी तरफ केजीएफ चैप्टर 2 बॉक्स ऑफिस पर मॉन्स्टर साबित हो रही थी, जिसने पैन इंडिया के साथ साथ तमिलनाडु यानी कि Thalapathy Vijay के गढ़ में भी उनके शोज को खाने शुरू कर दिया था। इसके बावजूद Thalapathy Vijay की फिल्म ने 250 करोड़ का आंकड़ा टच किया। अगर विजय फिल्म के हीरो ना होते तो ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर बुरी तरह से ढह जाती। और इनकी तीसरी हाई रिस्क फिल्म थी वारिसू।
ये भी एक हाई रिस्क प्रोजेक्ट था क्योंकि Thalapathy Vijay एक दशक के बाद फैमिली ड्रामा फिल्म में काम कर रहे थे। जिस समय बॉक्स ऑफिस पर केजीएफ, पुष्पा, ट्रिपल आर और कंतारा जैसी फिल्में झंडा गाड़ रही थीं, उस समय विजय ऐसा कंटेंट लेकर आए जो काफ़ी पहले ही आउटडेटेड हो चुका था। नतीजन ट्रेलर रिव्यू से लेकर फिल्म रिव्यू तक फिल्म को काफ़ी ज़्यादा आउटक्लास झेलना पड़ा। ऊपर से फिल्म का क्लैश हो रहा था तमिलनाडु के अनदर बड़े सुपरस्टार थला अजित कुमार की फिल्म थुनिवु से, इसलिए विजय की फिल्म को वैसे तो प्रॉपर स्पेस नहीं मिल पाया तगड़ा बिजनेस करने का। फिल्म अपने कंटेंट से भी कमजोर थी। बस Thalapathy Vijay के नाम के चलते ये फिल्म 250 करोड़ का बिजनेस कर पाने में सफल हुई और साल 2023 की one of the biggest grosser कहलाई। ये Thalapathy Vijay की पिछली रिलीजें हैं जो विजय के सुपरस्टारडम को पूरी तरह से डिफाइन करती हैं। विजय के फैंस अपने सुपरस्टार को हमेशा सपोर्ट करते हैं, मगर ये बात उनके फैंस भी जानते हैं कि विजय का जो पोटेंशियल है, जिस लेवल के वे सुपरस्टार हैं, उस लेवल की ना तो ये फिल्में थीं और ना ही उस लेवल की सक्सेस ये फिल्में डिलीवर कर पाईं। फैंस अपने सुपरस्टार को काफ़ी लंबे समय से एक ग्रैंड फिल्म में देखना चाहते हैं, ऐसी फिल्म जो पूरे पैन इंडिया को टारगेट कर सके। मगर पैन इंडिया पर Thalapathy Vijay की जितनी भी फिल्में रिलीज हुई वो मीडियोकर थीं, या यूँ कहें कि उन फिल्मों को पैन इंडिया ऑडियंस को टारगेट करते हुए नहीं बनाया गया था। अब तक Thalapathy Vijay की चार फिल्में हिंदी या यूँ कहें कि पैन इंडिया लेवल पर रिलीज हो चुकी हैं। पहली थी साल 2015 की पुली, दूसरी थी मास्टर, तीसरी थी बीस्ट और चौथी थी वारिसु। इसमें पुली को तो जस्ट बाहुबली के सक्सेस के बाद ही जल्दबाजी में रिलीज कर दिया गया। ऑब्वियसली फिल्म का कंपैरिजन बाहुबली से हुआ और ये बाहुबली की बनी एक्सपेक्टेशन को बिल्कुल भी मैच नहीं कर पाई। ये पैन इंडिया और साथ ही साथ डोमेस्टिक बॉक्स ऑफिस पर भी नहीं चली। मास्टर का हिंदी वर्जन कुछ ऑडियंस को पसंद और कुछ को ठीक ठाक ओके ओके लगा। इसके बाद बीस्ट की हिंदी रिलीज किसी मजाक से कम नहीं थी। एक तो फिल्म को बिना किसी तैयारी के हिंदी मार्केट में उतार दिया गया, साथ ही साथ फिल्म का क्लैश हुआ केजीएफ चैप्टर 2 से। मैक्सिमम ऑडियंस ने बीस्ट के एवज में केजीएफ चैप्टर 2 को देखना प्रेफर किया। हालांकि इनकी लास्ट हिंदी रिलीज वारसू के कलेक्शन में अच्छा जंप जरूर देखने को मिला। फिल्म ने हिंदी बेल्ट में डिसेंट सी कमाई निकाल कर दी, लेकिन पैन इंडिया जिस लेवल की सक्सेस डिलीवर करते हुए आया है उसके आगे ये कलेक्शन बहुत ही कम थे। यानी कि Thalapathy Vijay की चारों हिंदी रिलीजेस ने अंडर परफॉर्म किया। हालांकि ये भी जरूर था कि ये पैन इंडिया फिल्में नहीं थीं, इन्हें तो बस Thalapathy Vijay के फैंस के लिए डायरेक्ट थिएटर्स में रिलीज कराया गया। अब जो Thalapathy Vijay की अगली फिल्म है, असल में वही विजय के स्टारडम को मैच करने वाली फिल्म है। फिल्म का इनिशियल टाइटल है Thalapathy 67 और भाई साहब फैंस को यही तो चाहिए था। फिल्म का बस केजीएफ की तरह ही तैयार हो रहा है और सबसे बड़ी बात यह है कि loki universe की लेगेसी को आगे बढ़ाएगा। loki universe आज इंडिया का सबसे पावरफुल यूनिवर्स के तौर पर खुद को स्थापित कर चुका है। स्टार डायरेक्टर lokesh kanagaraj की फिल्म है जिनके डायरेक्शन पर पूरी तरह से भरोसा तो किया ही जा सकता है। ऊपर से loki universe से इसका कनेक्शन है, इसलिए इसको मैग्नम ओपस ओपनिंग तो मिलेगी ही। जब कमल हसन, जिनकी पिछली फिल्में बैक टू बैक फ्लॉप हो रही थी, और जब वे विक्रम में आए तो फिल्म ने साढ़े चार सौ करोड़ का बिजनेस करके दिखा दिया। तब तो आप Thalapathy 67 का सोच ही सकते हैं। विजय की नॉर्मल से नॉर्मल फिल्में भी ढाई सौ करोड़ का बिजनेस करती हैं। ये तो लोकेश कनगराज की फिल्म है और ऊपर से कैथी और विक्रम की लेगेसी को फॉलो करेगी, साथ ही साथ Thalapathy Vijay का स्टारडम है ही। Thalapathy 67 कहां पर जाकर रुकेगी इसकी कल्पना भी नहीं की जा सकती। नॉर्मली पैन इंडिया पर बड़ी सक्सेस के लिए एक सीक्वल की ज़रूरत पड़ती है, क्योंकि जब फिल्म का पहला पार्ट एक हाइप क्रिएट कर देता है तब उसका दूसरा पार्ट जब रिलीज होता है तभी वो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी परफॉर्मेंस कर पाता है। मगर यहाँ विजय की फिल्म खुद इटसेल्फ अपने पहले पार्ट से ही धमाका करने का पूरा मादा रखती है। अभी तक ना ही Thalapathy 67 का कोई टीजर रिलीज हुआ, ना कोई अनाउंसमेंट हुई और ना ही इवन कोई एक पोस्टर तक रिलीज किया गया। इसके बावजूद फिल्म आए दिन ट्रेंड हुआ करती है और पैन इंडिया पर इसकी जबरदस्त अपील है। दोस्तों, Thalapathy 67 और लोकी यूनिवर्स का एक ब्राइट फ्यूचर है, इसीलिए मैंने थंबनेल में लिखा कि अब इंडिया देखेगा Thalapathy Vijay का असली पावर। वैसे दोस्तों, ये मेरी पर्सनल इंस्टाग्राम आईडी है, इसे आप जरूर फॉलो करें। यहाँ पर आप मुझसे डायरेक्ट बात कर सकते हैं और अगले टॉपिक का सजेशन भी दे सकते हैं। I promise मैं आपको विद इन 24 आवर्स रिप्लाई पक्का करूंगा। खैर, आपको बता दूं Thalapathy 67 में कमल हसन सर का कैमियो रखा गया है। सोर्सेज बताते हैं कि कमल हसन ही वो लिंक होने वाले हैं जो Thalapathy 67 को लोकी यूनिवर्स से लिंक करेंगे। इसके अलावा यहाँ पर आपको कैथी का भी रेफरेंस देखने को मिलेगा और साथ ही साथ यहाँ पर आपको इंस्पेक्टर अमर यानी कि फहद फाजिल का कैमियो भी देखने को मिल सकता है। रिसेंटली एक इंटरव्यू में फहद फाजिल ने इसकी एक हल्की सी हिंट दी थी। बहरहाल Thalapathy 67 में संजय दत्त एक बड़ा नाम है और यहाँ पर 70% चांसेस है कि मेन विलन का किरदार वही प्ले करेंगे। केजीएफ चैप्टर 2 की तरह यहाँ पर विजय वर्सेस संजू बाबा नजर आएंगे। दोस्तों, मेरी थ्योरी ये कहती है कि संजय दत्त का एंड Thalapathy 67 का क्लाइमैक्स होगा। बहरहाल ये रहा आज का हमारा एक स्पेशल वीडियो। आपको क्या लगता है Thalapathy 67 कैसा बिजनेस करेगी, नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। साथ ही साथ नेक्स्ट अब आप किस टॉपिक या किस एक्टर पर वीडियो देखना चाहते हैं उसकी जानकारी भी नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर दें। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक करें, कमेंट करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।